नाम है मेरी किताब पार्ट सात। उसके हमने पिछली video में पिछली कक्षा में हमने इसके तीन प्रश्न उत्तर कर लिए थे। इस पार्ट के हम शब्दार्थ भी कर चुके हैं और ये कहानी भी अच्छे से पढ़ चुके हैं। आज हम जो है इसके आगे के प्रश्न करेंगे। तो इसमें अगर आप अपनी आ, हिंदी की बुक में हिंदी की बुक में पेज नंबर फोर्टी फोर खोलें तो फोर्टी फोर पेज पर आपको सबसे पहले ऊपर हेडिंग मिलेगी नाप तोल। उस नाप तोल हेडिंग के अंदर आपको दो प्रश्न दिए हुए हैं। जो पहला प्रश्न है का, सभी बच्चे अपनी किताब में देख सकते हैं इस video के साथ साथ कि जो पहला प्रश्न है का मौसी ने वीरू को फुट्टा लाने के लिए क्यों कहा? तो इसमें जो पहला प्रश्न पूछा गया है, मौसी ने वीरू को फुट्टा लाने के लिए क्यों कहा, तो इसका जो उत्तर है वो यह है, यहाँ सामने आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कि मौसी ने वीरू को फुट्टा लाने के लिए इसलिए कहा क्योंकि उसे कोई भी किताब पसंद नहीं आ रही थी और मौसी ने उससे हंसी में कहा कि अगली बार एक फुट्टा लेकर आना ताकि किताबों का आकार प्रकार माप कर उसे पसंद करूँ। यानी वो इसलिए उन्होंने मौसी ने कहा क्योंकि उसे कोई भी किताब पसंद नहीं आ रही थी, कोई बड़ी लग रही थी, कोई मोटी लग रही थी, कोई छोटी लग रही थी, तो इसलिए मौसी ने कहा कि फुट्टे से नापना किताब है तब तुम अपने पसंद करना। ठीक है। अब इसके बाद इसमें आप अपनी बुक में देख सकते हैं जो खा वाला प्रश्न है उसमें आप देखेंगे कि अलग अलग चीज़ों को नापने या तोलने के लिए अलग अलग चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं। मतलब हम अलग अलग चीज़ों को जब नापते हैं या उनका वज़न तोलते हैं तो उसके लिए हमें अलग अलग चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। तो आपको नीचे इस पेज पर कुछ बहुत सारे चित्र बने हुए हैं, तो उन तुम नीचे दी गई चीज़ों को किन चीज़ों से नापोगे ये आपको बताना है। जैसे यहाँ क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर भी मैंने ले आया हूँ, ये यहाँ से भी आप देख सकते हैं कि अलग अलग चीज़ों को नापने या तोलने के लिए अलग अलग चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं। तुम नीचे दी गई चीज़ों को किन चीज़ों से मापोगे। अब इसमें आप देख सकते हो कपड़ा भी दिखाई दे रहा है, एक मैंगो यानी आम भी आपको दिखाई दे रहा है, बर्तन के अंदर कुछ पानी रखा हुआ आपको दिखाई दे रहा है, एक चद्दर सी आपको दिखाई दे रही है, कुछ कागज़ जैसा कुछ दिखाई दे रहा है वो, और एक मेज़ दिखाई दे रही है। तो इसमें आप देखिए सबके जो उत्तर हैं। अब नीचे जो आपका खाली स्थान दिए हुए हैं कि कपड़े को किससे नापोगे, आम को किससे नापोगे, मेज़ को किससे, कागज़ को किससे, पानी को किससे, तो ये आपको बताना है। तो कपड़े को तो हम मीटर से नापते हैं, कपड़े की लंबाई मीटर में नापी जाती है। आम का जो है, आम का वज़न नापा जाएगा तो वो किलोग्राम में नापा जाएगा। मेज़ जो है वो सेंटीमीटर से नापी जाएगी, कागज़ भी जो है वो सेंटीमीटर से नापा जाएगा, और पानी को हम किससे नापेंगे, पानी को हम लीटर में नापेंगे। ठीक है, तो मेज़ वाले में आप मीटर भी लिख सकते हो, मेज़ अगर बड़ी होगी तो उसे मीटर में भी नाप सकते हैं। ठीक है, कपड़े को मीटर में नापेंगे और कागज़ को सेंटीमीटर में। बाकी आम जो है, जो तोलने वाली चीज़ें हैं, वजन है तो उसमें किलोग्राम से, और पानी को हमेशा हम लीटर में नापते हैं। तो इस तरीके से ये जो है मैंने आपको इस पेज नंबर चौवालीस पे जितने क्वेश्चन थे उनके आंसर इस video में समझा दिए हैं। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया हो तो आप बाद में मुझसे पूछ सकते हैं, और समझ में आ गया हो तो आप जो है इसको अपनी कॉपी में बहुत अच्छी अच्छी हैंड राइटिंग में आज कर लेंगे। आज के लिए धन्यवाद।